Hello friends and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो ग्रुप डी की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उसके बारे में। हाँ तो फ्रेंड्स आप सभी को हम बता दें कि आप लोग तो थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि रेलवे ग्रुप डी ने क्या बदलाव किया है। तो फ्रेंड्स आप लोग सही जगह पर आए हुए हैं। आप सभी को यदि कोई भी डाउट हो, जो भी फ्रेंड्स आप सभी को डाउट होगा वो डाउट आप सभी को इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप सभी वीडियो को अंत तक बंद रहे। यदि आप हमारे चैनल पर नहीं फिर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट निकल कर आता है तो सबसे पहले आप सभी की जो इन्फॉर्मेशन दे सके। हाँ तो फ्रेंड्स आप सभी को हम बता दें कि रेलवे ग्रुप डी की तरफ से जो है एक नोटिस जारी किया गया जिसमें लिखा गया है कि सीबीटी टू यानी सीबीटी टू एग्जाम से रिलेटेड इसमें जो है नोटिस में जारी किया गया है। जो भी मेंशन किया गया है आप सभी को पूरे डिटेल्स में बताने वाले हैं। हाँ तो फ्रेंड्स आप सभी को हम बता दें कि आप सभी को तो पता होगा कि रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम जो है तेईस फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आप सभी को किसी और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं, आप लोग इसी वीडियो के अंत तक बने रहे। आप सभी को जो भी डाउट होगा वो हम क्लियर कर देंगे। इसकी सी बी टी वन में क्या होगा, उसका सिलेबस कैसा होगा, सी बी टी टू में क्या होने वाला है, वहाँ वहाँ पर क्वेश्चन कैसे आएंगे, किस लेवल के क्वेश्चन आएंगे। तो फ्रेंड्स आप सभी को इस वीडियो में सारे डाउट हम क्लियर करने वाले हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स आप सभी को हम सीधे ले चलते हैं, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है रेलवे की तरफ से उसमें हम आप सभी को लेकर के सीधे चलते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स आप सभी को ऑलरेडी स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि जो रेलवे की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी की गई है उस पर हम आप सभी को लेकर के आ गए हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे government of India ministry of railways railway requirement board है, ठीक है। ये जो फ्रेंड्स नोटिस है सी बी टी टू से रिलेटेड है, ठीक है। आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पोस्ट है लेवल वन की पोस्ट है, आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में आप सभी को पूरे डिटेल्स में बताते हैं कि इसका जो है फ्रेंड्स इसमें क्या दिया गया है सी बी टी टू को लेकर के। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं डेट ऑफ इशू यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे चौबीस एक दो हज़ार बाईस को जो है इसको इन नोटिस को जारी किया गया था। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या दे रखा है, with reference to the detailed centralised employment notice है। फ्रेंड्स आप सब यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है नोटिस किससे रिलेटेड जारी किया गया, तो आप लोग देख सकते हैं सीबीटी से रिलेटेड जो ये यहाँ पे जारी किया गया। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं exam schedule for CBT one instruction of CBT two, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम शेड्यूल के बारे में जो है स्पेशली नोटिस नोटिस जारी किया गया कि सीबीटी वन जैसे आप लोग वही समझिए जैसे एनटीपीसी में हुआ था, है ना, एनटीपीसी में जैसे हुआ था सेम वही प्रोसेस इसमें भी होने वाला है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी दे चुका है, आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे दे रखा है in view of the large number of application receive railway have decided to conduct two stage computer based test and CBT in terms of यहाँ पे दे रखा है para three of the important instruction examination process page three, para one point nine of general instruction page four five and para forty fourteen point one of requirement process page अठारह उन्नीस of option details of the two stage computer based test are as under. यानी फ्रेंड्स यहाँ पे दे रखा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, साफ साफ मेंशन कर चुका है कि यहाँ पे CBT one and CBT two होने वाला है। क्यों होने वाला है तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी संख्या में जो है कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए हैं, इसीलिए रेलवे ने ये जो है फ्रेंड्स डिसाइड किया है कि इस बार जो है CBT one and CBT two में एग्जाम की जो है जो है किया जाएगा, ठीक है, यानी प्रोसेस किया जाएगा। CBT one and CBT two में इसका एग्जाम होने वाला है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑलरेडी दे चुका है, मेंशन कर चुका है वन ए में, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं friends first stage CBT one starting from तेईस दो दो हज़ार बाईस। यानी फ्रेंड्स आप सभी को इसमें अब कोई दाग लगने वाला नहीं है और नहीं पोस्टपोन्ड होने वाला एग्जाम है। आप लोगों का रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम जो है आप सभी को तेईस दो दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आगे यहाँ पे समझा रखा है will be as per para forty one point one of the centre number RCC दो हज़ार उन्नीस multiple phase subject to the prevailing condition and government guidelines issued from time to time in view of handling of the COVID nineteen pandemic. The syllabus and description of question for CBT one will be remain same same maintained यहाँ पे under para forty one forty point one of requirement process and यानी फ्रेंड्स आप सभी को हम बता दें कि जैसे पहले सीबीटी वन होता था, जिस जैसे सिलेबस होता था, ठीक है, सेम वैसा ही फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पे सीबीटी वन में भी होने वाला है। एंड यहाँ पे सीबीटी टू का यहाँ पे जो है सिलेबस जारी कर चुका है, ठीक है। ये किसका वजह बता रहा है तो ये कोविड नाइन्टीन की वजह से कि काफ़ी संख्या में कैंडिडेट जो है फॉर्म अप्लाई किए हैं और भीड़ भी हो सकता है वहाँ पे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड यहाँ पे ऑलरेडी दे चुका है कि आप सभी के जो सीबीटी वन होगा सेम पहले जैसा सिलेबस होता था सेम वैसे हूँ वैसा ही होगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मेंशन कर चुका है स्टेज सीबीटी वन का, स्टेज टू जो सेकंड स्टेज है सीबीटी टू में आप सभी को सिलेबस में क्या क्या रहने वाला है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ऑलरेडी दे चुका है फ्रेंड्स, आप सभी को समझाने की जरूरत नहीं, आप लोग तो पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सेकंड स्टेज सीबीटी टू में दे रखा है सिलेबस से रिलेटेड, ठीक है। सिलेबस दसवीं standard same as CBT one का होगा, जैसे सीबीटी वन में सेम सिलेबस होता था सेम वैसा ही आप सभी को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा सीबीटी टू में, ओके। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्वेश्चन के बारे में दे रखा है कि आप सभी को कहाँ से क्वेश्चन कितना मार्क्स का आएगा, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एग्जाम ड्यूरेशन के बारे में आप सभी यहाँ पे देख सकते दे रखा है कितना, तो आप सभी को 19 मिनट यानी 90 मिनट का आप सभी को समय रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद जनरल साइंस से आप सभी को 13 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथमेटिक्स से 13 question, general intelligence and reasoning से आप सभी को 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे and general audience and current affairs से आप सभी को 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। यदि हम टोटल क्वेश्चन की एड कर लें तो आप सभी को नंबर ऑफ क्वेश्चन एक सौ बीस नंबर का टोटल हो जाएगा।
तो आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे 1.2 में पैरा में दे रखा है फ्रेंड्स, आप सभी देख देख सकते हैं short listing of candidate for CBT two fifteen times of the notified vacancy. Friends आप सभी को हम बता दें कि यहाँ पे जो है जो भी वैकेंसी निकल कर आई हुई है एक लाख के समथिंग है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे समझ सकते हैं फ्रेंड्स, एक लाख के समथिंग यहाँ पे आप सभी को वैकेंसी है ग्रुप डी में। तो यहाँ पे ऑलरेडी दे रखा है, यहाँ पे शॉर्ट लिस्टिंग करेगी, ठीक है। रेलवे ग्रुप डी जो है यहाँ पे शॉर्ट लिस्टिंग करने वाले हैं, शॉर्ट लिस्टेड करेगी और शॉर्ट लिस्टेड करके कितने कैंडिडेट को पास करेगी, तो पंद्रह गुना कैंडिडेट यहाँ पे लेगी, यानी एक लाख जो समथिंग इसमें वैकेंसी है, सीट है, इसके पंद्रह गुना कैंडिडेट को यहाँ पे क्वालिफाई करेगी सीबीटी टू के लिए। तो आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो है calculation of normalisation marks for multi session papers, यानी फ्रेंड्स आप सभी को बता दें कि यहाँ पे आप सभी के लिए काफ़ी बेनिफिट होने वाला है, जो कि यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन करता है, ठीक है। जो कैंडिडेट समझ रहे होंगे उन सभी को तो पता ही होगा कि नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ऑलरेडी यहाँ पे दे चुका है, मेंशन कर चुका है नोटिफिकेशन में कि calculation of normalised marks for multi session papers, यानी फ्रेंड्स आप सभी को यही जो है, ये जो है आप सभी को लगने वाला है, जो नॉर्मलाइजेशन करने के लिए फ्रेंड्स जो आप सभी को ये लगता है, ठीक है, ट्रिक, यही ट्रिक से आप सभी को नॉर्मलाइजेशन होगा, जिसको हम बोलते हैं सूत्र, ठीक है। इसी पे आधारित फ्रेंड्स आप सभी की जो है नॉर्मलाइजेशन होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी कैंडिडेट जानते होंगे उन सभी की तो पता होगा, यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आप सभी देख सकते हैं मेंशन कर चुका है कि नॉर्मलाइजेशन में जो होगा इसी आधारित पे होगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सब आप लोग वीडियो पॉज करके अपना पढ़ के आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। यदि आप सभी कहेंगे तो एक अलग से हम वीडियो आप सभी के लिए ला देंगे कि इसका मतलब क्या होता है और नॉर्मलाइजेशन कैसे होता है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड दे चुका है आप सभी को, यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है verification and employing of the candidates, यानी आप सभी को CBT two and CBT one में डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आप सभी को यहाँ पे दे रखा है, ओके। तो फ्रेंड्स आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे अब कुछ नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सभी को हम बताते हैं कि यदि आप सभी को कोई भी डाउट हो इस नोटिस से रिलेटेड तो आप लोग हमसे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई जरूर देंगे। तो फ्रेंड्स आप सब यहाँ पे समझ सकते हैं, यहाँ पे बुरी खबर आप सभी को देखने से लग रहा होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। जैसे एनटीपीसी में हुआ था C B T one and C B T two, ठीक है, वैसा ही सेम इसमें भी ग्रुप डी में भी होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी संख्या में कैंडिडेट जो है फॉर्म को अप्लाई किए हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं कि एक बार में एग्जाम लेना संभव नहीं है। तो यही एक यहाँ पे बुरी खबर है फ्रेंड्स कि यहाँ पे सी बी टी वन का एग्जाम तो डेट दे दिया तेईस फरवरी, ठीक है, तेईस फरवरी से आप सभी के एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पे सी बी टी टू जो है, सी बी टी टू एग्जाम कैसे होगा यहाँ पे, ठीक है, सी बी टू एग्जाम जो है इसका डेट तो इसमें मेंशन नहीं किया है, तो आप लोग यहाँ पे साफ साफ समझ जाइए कि ये जो सरकार है आप सभी को लटका कर रखने वाली है, ये लटका कर रखेगी, यानी आप सभी को जो है दो हज़ार बाईस में आप सभी को क्लियर ये एग्जाम नहीं होगा। आप लोग यहाँ पे साफ से समझिए कि दो हज़ार बाईस में एग्जाम जो है क्लियर नहीं होने वाला है, यानी फाइनल सिलेक्शन भी आप सभी को नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आप सभी अब उम्मीद लगा कर रखिए कि दो हज़ार तक आप सभी के ग्रुप डी के जो है फाइनल होने वाला है। तो यहाँ पे तो सी बी टी वन का जो है डेट जारी किया है, तेईस फरवरी से होगा और सी बी टी टू का यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया है। तो फ्रेंड्स आप सभी यहाँ पे समझ सकते हैं कि इस बार जो है आप सभी को काफ़ी लेट आप सभी को देखने को मिलेगा रेलवे ग्रुप डी के लिए। तो फ्रेंड्स यदि आप सभी को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई जरूर देंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, जय हिंद।